हेलो दोस्तों, मैं Poonam Sha उम्मीद क्लासेस के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे, सकुशल होंगे, कंजंक्शन सीख रहे होंगे और जैसे ही छोटे-छोटे सेंटेंसेस को जोड़ने में आपको मज़ा भी आ ही रहा होगा। तो चलिए आज हम कंजंक्शन के नेक्स्ट स्टेप पे, आज जो हमारा co-ordination वाला जो पार्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। आज जो पढ़ेंगे हम वो पढ़ेंगे इलेटिव कंजंक्शन। कौन से कंजंक्शन पढ़ेंगे? इलेटिव कंजंक्शंस हम पढ़ेंगे। तीन कंजंक्शन हमने कर लिए हैं, कम्युलेटिव, ऑल्टरनेटिव, एडवर्सेटिव और लास्ट है आपका इलेटिव। मैंने आपको जब फर्स्ट क्लास ली थी co-ordination में समझाया था कि ये चार हम तरह के कंजंक्शन करेंगे, तो आज उसका फोर्थ पार्ट हम कर रहे हैं इलेटिव कंजंक्शन। अब ये इलेटिव कंजंक्शन क्या होते हैं, सबसे पहले आप लिख लीजिए illative conjunction. Illative conjunction, illative conjunction क्या होते हैं? इलेटिव कंजंक्शन वो होते हैं कि इलेटिव कंजंक्शन कौन से होते हैं? इलेटिव कंजंक्शंस वो होते हैं जिसमें पहले क्लॉज का जो रिजल्ट है वो सेकंड क्लॉज में आपको दिया हुआ हो, यानी कि पहले सेंटेंस का जो रिजल्ट है वो दूसरे सेंटेंस में दिया हुआ हो, वही क्या कहलाते हैं? इलेटिव कंजंक्शन कहलाते हैं। जो निष्कर्ष दे, कर, निष्कर्ष निकालने की बात करें, निष्कर्ष या परिणात्मक, परिणात्मक जो संयोजक होते हैं वो होते हैं आपके इलेटिव कंजंक्शंस होते हैं। अब इलेटिव कंजंक्शन में कौन-कौन से आ जाते हैं लिखिए आप इसमें। इलेटिव में फर्स्ट है आपका सो, दूसरा है देयरफॉर, तीसरा है कॉन्सिक्वेंटली और चौथा है आपका हेंस। हेंस, ठीक है। तो अब इसका अर्थ भी आप लिख लीजिए। सो को बोलते हैं इसलिए, देयरफॉर को बोलते हैं इसलिए, अतः के लिए भी यूज होता है देयरफॉर। कॉन्सिक्वेंटली का मतलब होता है परिणामतः, हेंस का मतलब होता है इस प्रकार, इस प्रकार, ठीक है, इस प्रकार। तो ये सभी इसके अर्थ होते हैं। अब बात आती है कि इसमें से हम प्रेफरेंस किसको देंगे, तो फर्स्ट प्रेफरेंस आप हमेशा सो को देंगे। अगर आपके ऑप्शंस में आ जाता है, ये और भी आ जाते हैं सो के साथ में, तो पहली प्रेफरेंस आप किसको देंगे, इस सो को ही आपको देनी है। इतना आपको क्लियर हुआ? Very good evening all of you. तो अब देखिए ये चारों ही आज हम इसको ही सेंटेंसेस से जोड़ेंगे। दो सेंटेंस होंगे, पहले सेंटेंस का जो निष्कर्ष है वो दूसरे सेंटेंस में होगा, तब हम इस कंजंक्शन का प्रयोग करेंगे, इन कंजंक्शंस का प्रयोग करेंगे। तो देखिए सबसे पहले एग्जाम्पल हम स्टार्ट कर देते हैं। एग्जाम्पल लिखिए, I have some money, I want to buy a car. यानी कि मेरे पास क्या है, कुछ पैसा है, इसीलिए मैं क्या खरीदना चाहता हूँ, कार खरीदना चाहता हूँ। तो परिणाम किसमें है, देखो यहाँ पे क्या है, परिणाम को बता रहा है। किसको बता रहा है, परिणाम को बता रहा है। इसका जो परिणाम है वो आपके सेकंड वाले सेंटेंसेस में दिया हुआ है, ठीक है। तो अब देखिए इसका हम कैसे बनाएंगे, लिखिए आप सभी। तो क्या आ जाएगा, I have, I have some money, so I want to buy, want to buy a car, ठीक है। और एक जब आप एप्लीकेशन लिखते थे स्कूल में तो आप यही लिखते थे, देखिए आपको आपकी याददाश्त में थोड़ी ताज़ा कर देती हूँ, I am ill, I can not come to school, ये लिखते थे एप्लीकेशन में, यही लिखते थे हम एप्लीकेशन में कि मैं तो बीमार हूँ इसलिए मैं स्कूल नहीं आ सकता, तो ही मैं स्कूल नहीं आ सकता। तो अब देखिए यहाँ पे क्या आएगा, कैसे सेंटेंस बनेगा, I am, I am ill so I can not, can not come to school, I can not come to school. Clear है सभी को कंजंक्शन? ये तो था सो से। अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए, आई एम, नेक्स्ट है she is, she is intelligent, she is intelligent, she obtained, she obtained good marks, good marks in, in all subjects, in all subjects. यानी कि वो इंटेलिजेंट है इसलिए सभी सब्जेक्ट्स में उसने अच्छे मार्क्स किए हैं। तो अब क्या आ जाएगा इसका, she, she is intelligent, she is intelligent, so she obtain, so she obtains करो यहाँ पे, obtains, obtains good marks, good marks in all subjects, all subjects. Clear है आप सभी को कि इस तरह से आप sentences को जोड़ेंगे। नेक्स्ट देखिए, he did not make the best efforts, he, he failed, he failed in the examination, in the examination. इसको आप जोड़िए, किससे जोड़ेंगे? किसी से भी आप जोड़ सकते हैं इसको। He, he did not, he did not make, he did not make the best efforts, the best efforts, therefore, therefore he failed, he failed He failed in the examination, he failed in the examination. Clear है सभी को? देखिए अब आपको यहाँ पे कोई भी आप इसमें कंजंक्शन लगा सकते हैं, सो लगा सकते हैं, है ना, देयरफॉर लगा सकते हैं। कंजंक्शन हमने यही यूज़ किए हैं। देखिए यहाँ पे सो का यूज़ किया है, ठीक है। और देखिए सो देयरफॉर, अब देखो कॉन्सिक्वेंटली, कॉन्सिक्वेंटली का देखिए अब आप नेक्स्ट देखिए, I spent money in the first week I had, I spent money in the first week I had very little to eat. यानी कि पहले ही हफ्ते में मैंने बहुत सारा खर्चा कर दिया, अब मेरे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है। तो बहुत सारा खर्चा कर दोगे तो कॉन्सिक्वेंटली क्या होगा, परिणामतः क्या होगा, आपके पास कुछ बचेगा ही नहीं खाने के लिए। तो अब इसको कॉन्सिक्वेंटली से आप देखिए इसको, I spent money, I spent money in the, in the first week, in the first week I had, in the first week consequently, consequently I had very little, very little to eat. अब बहुत थोड़ा ही आपके पास खाने के लिए है। क्लियर है? एक सेंटेंस और लिखिए, My car broke down, I was late. यानी कि कार खराब हो गई तो इसलिए मैं क्या हो गया, लेट हो गया। तो क्या हो जाएगा, my car, my car broke down, consequently हो गया। अब जो बचा है उसका भी करेंगे हम, broke down consequently, consequently I was late. Car खराब हो गई तो अब क्या हुआ, परिणामतः है, या आप बोल सकते हो अतः मैं लेट हो गया, ठीक है। तो इनका भी आप क्या कर सकते हो, सेंटेंस को इस तरह से हमने क्या किया है, जोड़ा है। देखिए यहाँ पे हमने क्या लगाया, कॉन्सिक्वेंटली, यहाँ पे भी हमने क्या लगाया, कॉन्सिक्वेंटली। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहे होंगे। नेक्स्ट देखिए, we did not have enough money to buy the train tickets, we cancelled the trip. हमारे पास ट्रेन के टिकट के भी पैसे नहीं थे तो हमने क्या किया, वो ट्रिप ही कैंसिल कर दी। तो कैसे बनाएंगे देखिए, we, we did not, we did not have, we did not have enough money to buy, to buy train tickets, hence, देखो कॉमा लगाएंगे आप इसमें, हेंस, ठीक है, ये कॉन्सिक्वेंटली है तो आप कॉमा लगा देंगे, ठीक है, hence we cancelled, we cancelled the trip, the trip, we cancel the trip, अतः हमने हमारी जो ट्रिप है वो कैंसिल कर दी। इसके अलावा नेक्स्ट लिखिए आप एग्जाम्पल। देखो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ही चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। Rahul did not invest money in the business, he could not earn money. उसने बिजनेस में पैसा ही नहीं लगाया तो इसलिए उसको कोई पैसा भी अर्न नहीं हुआ, पैसा भी नहीं मिला। तो कैसे बनाएंगे हम, देखिए, Rahul, Rahul did not, Rahul did not invest, invest money in the business, in the business, in the business, in the business. तो क्या आ जाएगा आगे, hence, hence, hence he could not, he could not earn money, he could not earn money, he could not earn money. Clear हुआ आपका ये चीज़ें? अब देखो यहाँ पे जो sentences बन रहे हैं वो कैसे बन रहे हैं, हेंस से बन रहा है, ठीक है। पीछे आपका जैसे अब ये मैंने आपका कॉन्सिक्वेंटली से बनाया, और भी आप एग्जाम्पल लिखिए इसमें। The, the roads were covered, covered in ice, it was not safe to drive, safe to drive. यानी कि जो रोड्स है उस पर क्या है, जम गई है, बर्फ़ जम गई है, तो सेफ नहीं है वहाँ पे ड्राइव करना। तो क्या आ जाएगा आपका, the roads, the roads were covered in ice, in ice, hence, hence It was not safe, it was not safe to drive, to drive. अब यहाँ पर आप क्या-क्या लगा सकते हैं, सिंस, अ, इसकी जगह देयरफॉर भी लगा सकते हैं, ठीक है, और सो भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी CONJUNCTIONS आप लगा सकते हैं इसमें। हेंस मतलब इस, अ, अतः हो गया, इस प्रकार हो गया, ठीक है। तो ये सारी जो है सेंटेंसेस इन्हीं से जुड़े हुए हैं। तो ये तो सभी थे पूरे रिलेटिव सेंटेंसेस। अब मैं आपको इन्हीं सेंटेंसेस की नेक्स्ट जो अपनी क्लास होगी मैं उसमें इनकी प्रैक्टिस करवाऊंगी, ताकि आपके जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो सके और आगे के टॉपिक भी हम स्टार्ट करेंगे। इसकी प्रैक्टिस के लिए तो मैं अलग से क्लास लूँगी, बाकी ये अपना टॉपिक चल रहा है, एक बार मैं उसकी पूरी रिवीजन क्लास लूँगी, पूरी कम्युलेटिव क्लास लूँगी कि मैंने शुरू से लेकर के एंड तक क्या-क्या मैंने कंजंक्शन पढ़ाए थे, एक क्लास में ही आपका क्लियर हो जाएगा। या फिर मैं एक बार आपको थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि co-ordination में क्या-क्या आता है, वो मैं आपको बता देती हूँ। Co-ordination, तो co-ordination का मतलब होता है कंपाउंड सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंसेस, ठीक है। Co-ordination का क्या मतलब होता है, कंपाउंड सेंटेंसेस। इसको मैंने आपको चार प्रकार के सेंटेंसेस में डिवाइड किया कंजंक्शंस में, कौन-कौन से थे। पहला तो था आपका cumulative sentence, cumulative conjunction, sorry, conjunc-, uh, conjunctions. दूसरा था आपका, दूसरा क्या था, चलिए ऐसे टेबल नहीं बनाते, ऐसे थोड़ी जगह कम पड़ेगी, देखिए, ठीक है। तो पहला हमने पढ़ा था कम्युलेटिव कंजंक्शंस, दूसरा है ऑल्टरनेटिव कंजंक्शन, तीसरा है आपका एडवर्सेटिव कंजंक्शंस, और चौथा है आपका अभी जो हमने इस क्लास में पढ़ा है इलेटिव कंजंक्शंस, इलेटिव कंजंक्शंस।
ये चारों ही किसका पार्ट है? Co-ordination CONJUNCTIONS का पार्ट है। इसमें कौन-कौन से आ जाएंगे? हमने पढ़ा था both and, as well as, as well as, not only, but also, और, और हमने क्या पढ़ा था? केवल एंड। तो ये चारों तो किसके हुए आपके? ये चारों आपके किसके हुए? ठीक है। अब उसके बाद में आपका नेक्स्ट देखिए, एड, एडवर, ऑल्टरनेटिव में हमने करा था ईदर और, नीदर नॉर, और इसके अलावा <coughs> अदरवाइज एल्स, अदरवाइज और एल्स हमने किया था इसमें, ठीक है। उसके बाद में एडवर्सेटिव, एडवर्सेटिव कंजंक्शन जो प्रीवियस क्लास में हमने किया था, एडवर्सेटिव में आ जाएगा बट, एडवर्सेटिव में आ जाएगा but, yet, still, however, however और नेवरदिलेस। ये हमने किया था एडवर्सेटिव में। और आज की क्लास में हमने क्या कवर किया? आज की क्लास में हमने कवर किया इलेटिव कंजंक्शन, जिसमें है so, therefore, so, therefore, consequently और कॉन्सिक्वेंटली, इसके अलावा हेंस, ठीक है। तो ये सभी आपके कौन से कंजंक्शंस हुए? ये आपके co-ordination से रिलेटेड आपके कंजंक्शंस हुए, co-ordination से रिलेटेड आपके कंजंक्शंस हुए ये, ठीक है। तो ये किस में आते हैं? आपके कंपाउंड सेंटेंसेस में आते हैं। ये सभी अगर आपने अच्छे से कर लिए तो आपको सेंटेंस फ्रेमिंग में भी दिक्कत नहीं आएगी। आप पहले हिंदी में सेंटेंस बनाएं, फिर उसको इंग्लिश में बना करके और इन कंजंक्शन से आप जोड़ेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। जितने भी मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए हैं उनकी आप डे बाय डे आप प्रैक्टिस करते रहिए। जिसमें एक से ज़्यादा कंजंक्शन लगते हैं उसको भी आप एक से ज़्यादा बार ही लिखिए। ऐसा नहीं कि हमने एक लिख दिया बस उस पर इस तरह से नहीं लगाना है, आपको सेंटेंस बनाना है, पूरा सेंटेंस बनाना है ताकि आपके दिमाग में वो छप जाए, बिल्कुल एक पिक्चर जो है ना कंजंक्शन की वो क्लियर हो जाए। तो ये पूरे co-ordination सेंटेंसेस होते हैं। दोस्तों प्रश्न ये भी आता है कि कौन सा इनमें से co-ordination कंजंक्शन है या कौन सा इसमें SUBORDINATION से रिलेटेड है। तो इनमें से अगर कोई भी आ जाए तो ये सभी हुए CO-ORDINATION, बाकी बचे हुए क्या हुए SUBORDINATION। इतना सा आपको याद करके चलना है, तब आपका जो एग्ज़ाम है वो क्लियर भी होगा, कॉन्सेप्ट भी आपके क्लियर होंगे, मार्क्स आपका एक भी कम नहीं होगा। मेरी पूरी कोशिश यही रहती है कि मैं आपको कितना ज़्यादा दे सकती हूँ, कितना आपको और सिखा सकूँ, ताकि आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर सकूँ। फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके बताएं, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे आप क्लिक करें। बेल आइकन पे क्लिक करने के बाद हमारी जो लेटेस्ट CLASSES का जो शेड्यूल है वो आपके पास एज अ नोटिफिकेशन वो आ जाता है, ताकि आप उसे लाइव क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप जैसे ही हमारे चैनल पे जाएंगे तो वीडियोस और लाइव ये दोनों पे ही जाकर के आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको हमारे वीडियोस भी अवेलेबल हैं। कम्युनिटी में आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी जहाँ पे मैंने tense, active passive voice, direct indirect और कंजंक्शन भी मैंने पढ़ाए हैं। लीगल अवेयरनेस से रिलेटेड भी वीडियोस हैं, तो बने रहिए हमारे साथ में। Thank you so much.